ये क्वेश्चन आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ये फ्लो साइटोमेट्री या फैक्स से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होते हैं। किस टॉपिक से रिलेटेड है? That is FACS. FACS is like a flow cytometry, flow fluorescence activating cell sorting, उससे रिलेटेड होता है। और जो है या तो फ्लो साइटोमेट्री, दोनों ही एक दूसरे पे डिपेंडेंट टेक्नोलॉजीज है। फ्लो साइटोमेट्री बेस्ड होता है और उस फैक्स उसका एडवांस्ड वर्जन है, ठीक है। जब भी हम फैक्स या फ्लो साइटोमेट्री को यूज करते हैं तो इसमें क्या होता है कि हमारे पास एक लेबलिंग, लेबल्ड सेल यूज करते हैं या तो अनलेबल्ड सेल्स। अब ये पूरा का पूरा जैसे एफएससी वर्सेस एसएससी का जो ग्राफ यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है ना, वो ग्राफ एफएससी वर्सेस एसएससी का ग्राफ बनता है, एफएससी वर्सेस एसएससी। ये जो ग्राफ बनता है एफएससी फॉरवर्ड स्कैटर्ड लाइट और सेकेंडरी स्कैटर्ड लाइट का, ये ग्राफ क्या रिप्रेजेंट करते हैं? साइज के बेसिस पे जो है वो डिस्क्रिमिनेट, साइज और पार्टिकल के जो क्लम्पिंग होती है, नंबर्स होता है, उनके बेसिस पे जो है वो एक तरीके से डिफ्रेंशिएट करते हैं सेल्स को, एफएससी वर्सेस एसएससी, ठीक है। इनको जो है हम लेबल्ड कर सकते हैं और लेबलिंग करने के लिए हम पीई यानी कि स्पेसिफिकली यूज किया जाता है आपके, अ, पीई दैट इज प्रोपीडियम कुछ करके यूज होता है, और एफआईटीसी जो है एक तरीके के दो तरीके के ये डाइज होते हैं स्पेसिफिकली, पीई पेनेक्सिन करके है और एफआईटीसी ये जो है आपके डाइज होते हैं, और इन डाइज को जो है हम लेबलिंग करने के लिए यूज करते हैं। इसका फुल फॉर्म मुझे अभी एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है, बट इन ये डाइज जो है हम सेल्स को लेबल करने के लिए यूज करते हैं। अब इनका पर्पज क्या होता है कि जब भी हम कहीं कभी भी सेल्स पे इनको रखते हैं, ठीक है, तो उन केसेस में जो है क्या होता है कि स्पेसिफिकली आपके लिए इस तरीके का वो बनता है एक्सिस, जहां पे ये जीरो होता है। ये अगर आप देखें तो ये एक तरीके से पॉजिटिव एक्स एक्सिस है और ये इधर की तरफ एक पॉजिटिव वाई एक्सिस है। क्वाड्रेंट सिस्टम है पूरा का पूरा, इधर की तरफ नेगेटिव वाई हो जाएगा और इधर की तरफ पॉजिटिव एक्स, ये होता है। इसमें चार तरीके के क्वाड्रेंट्स बनते हैं, आप उनके नाम जो है अलग-अलग रख सकते हैं। ये इनके कई सारे प्रिंसिपल्स हैं। अब देखिए ये वाला जो क्वाड्रेंट सिस्टम होगा, इस क्वाड्रेंट सिस्टम को अगर मैं बोलूं फर्स्ट, तो इस क्वाड्रेंट सिस्टम को अगर जानना हो कि इसमें कौन होंगे, तो इसमें देखिए पॉजिटिव एक्स प्लस भी होगा, एक्स प्लस है और वाई प्लस भी है। इधर की तरफ देखिए और इधर की तरफ देखिए, एक्स प्लस वाई प्लस है, डबल पॉजिटिव। ये जो क्वाड्रेंट सिस्टम होता है डबल पॉजिटिव होता है, और ये वाला डबल नेगेटिव होगा, एक्स माइनस वाई माइनस, यहाँ पे प्लस एक्स नहीं माइनस एक्स होगा।
ये हो जाएगा। अब इसी तरीके से ये वाला जो क्वाड्रेंट होगा इसमें x जो है वो पॉजिटिव होगा और y जो है वो नेगेटिव होगा। जीरो से नीचे तो y नेगेटिव, जीरो से राइट साइड में तो x positive, x positive y negative. और यहाँ पे देखिए जीरो से ऊपर है तो y पॉजिटिव और जीरो से लेफ्ट है तो x negative, x negative y positive. इस तरीके से क्वाड्रेंट चलता है। कई जगहों पे जो है इसका सीधा यूज ABCD के लिए किया गया है। मतलब एक बार तो यही प्रॉब्लम जो है वो ABCD के फॉर्म में पूछा गया था, ठीक है ना, ऐसे करके कि अगर A वाला एक्सिस जो है A है और ये वाला B है तो ये जो है A प्लस बी प्लस होगा, ये वाला एक्सिस जो है वो A माइनस बी माइनस और ये वाला जो है A प्लस बी माइनस और ये वाला जो है A माइनस बी प्लस। अगर इसी तरीके का quadrant system C D four C D eight वाले कंडीशंस के साथ हो तो, तो जरा समझिएगा कि उसी चीज को अगर मैं रिप्रेजेंट करूं सेम तरीके का जो क्वाड्रेंट सिस्टम है, ठीक है ना, तो ये केस क्या हो जाएगा, इस केस में CD इधर की तरफ है सी डी एट पॉजिटिव और इधर की तरफ है सी डी एट नेगेटिव, ये जो है वो है सी डी फोर पॉजिटिव और ये जो है सी डी फोर नेगेटिव। तो ये जो क्वाड्रेंट है ये क्या हो जाएगा, सी डी फोर पॉजिटिव होगा और सी डी एट पॉजिटिव होगा, जबकि ये वाला क्वाड्रेंट क्या हो जाएगा, सी डी फोर नेगेटिव और सी डी एट नेगेटिव। ये वाला सी डी फोर, ये हो जाएगा सी डी फोर नीचे तो नेगेटिव, सी डी एट जो है वो पॉजिटिव और इधर की तरफ जो है C D four positive, C D eight negative. ये कहानी हो गई। तो इस तरीके से आपके क्वाड्रेंट सिस्टम में बात चल रही है। वही चीज आपके इस क्वेश्चन में है। इस क्वेश्चन में क्या चल रहा है, अगर इस पूरे प्रॉब्लम को आप देखोगे तो जरा सा जूम करके देखिए, इन दिस पर्टिकुलर प्रॉब्लम यहाँ पे सी डी एट है और ये सी डी फोर है, तो ये वाला जो क्वाड्रेंट होगा, डी वाला जो क्वाड्रेंट होगा, यहाँ पे दोनों पॉजिटिव होंगे। क्या होंगे, दोनों के दोनों पॉजिटिव होंगे। तो दोनों को पॉजिटिव कर लीजिए भैया, सी डी फोर और सी डी एट दोनों को यहाँ पे पॉजिटिव कर लीजिए। डी वाला क्वाड्रेंट, तो डी में देखिए C D four C D eight positive नहीं यहाँ पे है, यहाँ पे डी वाले में दोनों पॉजिटिव नहीं है, यहाँ पे दोनों पॉजिटिव नहीं है, यहाँ पे भी दोनों पॉजिटिव नहीं है, तो एक ही से आंसर आ जाएगा। बाकी क्वाड्रेंट को भी उसी हिसाब से आप मैच ऑन कर सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम को क्वाड्रेंट सिस्टम से फैक्स और फ्लो साइटोमेट्री से रिलेटेड इस तरीके के प्रॉब्लम्स कई बार आ चुके हैं और अभी भी आ ही रहा है और आगे भी आता रहेगा। सो ये टॉपिक जो है आपके मन में एकदम कंठस्थ हो जाना चाहिए, क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी आगे भी रहेगी, ठीक है।
I am Virendra Singh. I teach.